सो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं फ्लोट बॉल के बारे में। ये जो टोटल सिस्टम है, ये कैसे काम करता है उसी के बारे में आज हम बात करेंगे। ये जो चीज़ है इसके बारे में तो आपको पता ही होगा, कूलर के अंदर इस्तेमाल होता है और कई सारा इक्विपमेंट में भी इस्तेमाल होता है। इंडस्ट्री के अंदर, मैकेनिकल इंडस्ट्री के अंदर हो गया, आपका इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री के अंदर हो गया, बड़ा बड़ा कूलर के अंदर हो गया, कोल्ड स्टोरेज में जो बड़ा बड़ा कूलर होता है उसके अंदर। बेसिकली एक फ्लोट बॉल है। ये जो है ये आपका बाहर का जो पाइप है यहाँ पे इनपुट दिया जाता है, ये निकलता है दोस्तों, देख सकते हैं आप। इसको फिटिंग कैसे किया जाता है टैंक में, मैं आपको बता दूं। क्या टैंक में पहले एक छेद किया जाता है। टैंक में छेद करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे दो रबर है, लीकेज नहीं होने के लिए पानी। इसको लगाया जाता है, फिर ये वाशर को फिर से लगा के ये जो है नॉब को टाइट कर दिया जाता है। यहाँ पे पाइप कनेक्शन दिया जाता है जहाँ से आपका पानी आता है। तो ये क्या होगा, जो पानी नीचे होगा लेवल, इसके इसका लेवल से नीचे होगा, ये सब ओपन रहेगा। ओपन रहने से यहाँ से पानी आपका गिरेगा। जैसे जैसे पानी भरता जाएगा ये तैरेगा, तैरने के कारण ये क्या होगा, ये ऊपर उठेगा और जैसे ये ऊपर उठेगा आपका पानी क्या होगा, बंद हो जाएगा। सो ये काम कैसे करता है पहले देखते हैं ये कैसे काम करता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक नॉब है, देख सकते हैं। ये जब नीचे आता है, यहाँ का जो पानी आने के लिए जो रास्ता है वो ओपन हो जाता है। जैसे ये ऊपर जाता है, ये जो लीवर है ये अंदर चला जाता है। सो पानी आने वाला जो रास्ता है वो बंद हो जाता है और पानी नहीं आता है। जैसे इसके लेवल से पानी कम होता है फिर से पानी आना चालू हो जाता है। जैसे पानी भरता है फिर से बंद हो जाना बंद हो जाता है। सो ये कैसे काम करते हैं थोड़ा सा देख लेते हैं। इसके अंदर क्या है वो भी देख लेते हैं। इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं होता है, ये छोटा वाला फ्लोट बॉल है इसलिए अंदर इसीलिए इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें नहीं होता है। देख सकते हैं कि रबर है, एक छेद है, दिख रहा है दोस्तों, I hope आपको दिख रहा होगा। दिखा ये रबर, ये होता क्या है, जैसे ही देखिए लीवर कैसे काम करता है, मैं आपको इसका प्रिंसिपल बता देता हूँ। देख सकते हैं ये आगे पीछे हो रहा है। जैसे ही पानी नीचे चला जाता है, ये जो रबर है पीछे आ जाता है, तो ये जो छेद है ये फुल्ली ओपन हो जाता है। होने के बाद पानी यहाँ पे गिरता है, फिर यहाँ से आके यहाँ से होके नीचे आ जाता है। जैसे जैसे पानी भरता है ये होता क्या है, ये ऊपर जाता है।
ये ऊपर जैसे जाता है, ये नॉब आगे जाता है, आगे जाके ये जो रबर आप देख रहे हैं, ये जो रबर आप देख रहे हैं, ये क्या होता है, छेद के अंदर चला जाता है और इसको टाइट कर देता है। कैसे? ये तैरता है, ये हल्का है, इसके अंदर एयर है, आपको तो पता है इसके अंदर जो एयर है ये तैरेगा इसको, और ये क्या करता है, नॉब को बंद कर देता है, फिर पानी नहीं आता है। फिर से जैसे पानी कम होता है ये नीचे आता है, फिर से आपका जो है टैंक भरने लगता है, फिर जैसे टैंक भर जाता है ये ऊपर चला जाता है, फिर से आपका पानी का जो ये है बंद हो जाता है। तो कुछ इस तरह फ्लोट बॉल सब काम करता है, फ्लोट वाल्व सब काम करता है। चाहे छोटा टैंक के लिए, चाहे टैंक के लिए छोटा वाला फ्लोट बॉल हो या टैंक के लिए बड़ा वाला फ्लोट बॉल हो, कुछ इसी टाइप का प्रिंसिपल से ही सारा फ्लोट बॉल आपका काम करते हैं। इस टाइप का और काफ़ी सारे वीडियो मैं इस यूट्यूब चैनल पर डालता रहता हूँ दोस्तों, और डालने वाला हूँ आगे, जो आपको काफ़ी काम आने वाला है। इसलिए चैनल को लाइक करना ना भूलें। और आपको अगर कोई डाउट्स है, कुछ भी पाइपिंग के रिगार्डिंग हो गया, इलेक्ट्रॉनिक के रिगार्डिंग हो गया, मैकेनिकल के रिगार्डिंग हो गया, आप क्वेश्चन में डाल सकते हैं। अगर उसका आंसर मुझे पता होगा या उसका सोल्यूशन मुझे पता होगा, सो मैं आपको वीडियो करके डाल दूंगा। सो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।